तो गाइस आज मैं एक्सप्लेन करूंगा martial universe season 6 episode 41 के नॉवेल को। तो अगर आपको हमारी इस वीडियो की एक्सप्लेनेशन पसंद आती है ना तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए बिना किसी देरी के आज की वीडियो की एक्सप्लेनेशन को स्टार्ट करते हैं। तो इस एपिसोड की स्टार्टिंग वहीं से होती है जहां से पिछला एपिसोड खत्म हुआ था। जो लिंगडोंग था ना, उस पर मोशा ने अटैक किया था। गाइस मोसा एक हाई लेवल के सेट का बंदा है, मतलब हाई लेवल के सेट का ट्रू जीनियस है, जिसकी कल्टीवेशन निर्वाणा के लेवल टू पर है। उसने लिंगडोंग को हल्के में ले लिया था। इसने लिंगडोंग पर उसने अपनी सबसे खतरनाक मार्शल आर्ट टेक्निक का यूज किया था। बट वहां पर लिंगडोंग ने आठ स्तरीय मुट्ठी आभा का यूज करते हुए एक काफी खतरनाक पंच सीधे मोशा को दे मारा था। इस पंच में काफी ज्यादा खतरनाक पावर थी, जिसके कारण ना जो मोसा था वो जाकर दूर गिरता है। वहां पर मोसा शौक में लिंगडोंग पर देखता है और कहता है, ये कैसे हो सकता है, तुम्हारी पावर इतनी ज्यादा हाई लेवल तक कैसे पहुंच सकती है। वहां पर शौक में मोसा लिंगडोंग को ही देख रहा होता है और फिर जब उसने लिंगडोंग के हाथ से मुक्का खाया था ना, उस दृश्य को याद करता है और उसे लिंगडोंग की मुट्ठी की आभा महसूस होती है। और फिर अचानक से उसे होश आता और कहता है, ये कैसे हो सकता है, तुम्हारे पास तो आठ स्तरीय सेट की विरासत वाली मुट्ठी की आभा है, बट मैंने मैंने वो मार्शल आर्ट टेक्निक ले ली थी ना, तो तुम्हारे पास ये आभा कैसे हो सकती है। और फिर वह कुछ देर सोचने लगता है और वह पिछले मतलब पीछे का सीन याद करने लगता है, जहाँ पर तीन पत्थर वाली विरासत नहीं थी और मोशा सबसे आगे बढ़ा था। उनमें से जब उसने बीच वाले पत्थर को टच किया था तो उसमें से उस पर एक बहुत ही खतरनाक मुट्ठी आभा ने अटैक किया था। वही आभा अब उसे लिंगडोंग की बॉडी से आती हुई महसूस हो रही थी। वहां पर एकदम मोसा शौक में लिंगडोंग को ही देख रहा होता है और फिर उसे कुछ एक बात याद आती है कि जैसे ही उसके दो साथियों ने और साथ ही साथ मोसा ने लिंगडोंग के मतलब तीन पत्थरों में से जो जो विरासत निकली थी ना, उसे टच किया था। कमरे की एनर्जी ने सबको साथ ही साथ मोसा को भी बाहर उठाकर फेंक दिया था। वहां पर मोसा अपना दिमाग लड़ाने लगता है और वो मन ही मन सोचता है, यानी वो जो तीनों पत्थरों में से जो जो मार्शल आर्ट टेक्निक निकली थी वो मार्शल आर्ट टेक्निक तो थी, बट वो असली विरासत नहीं है। असली विरासत तो लिंगडोंग के हाथों में लग गई है। वहां पर मोसा बहुत ही ज्यादा गुस्सा होता है और फिर वह लिंगडोंग की तरफ देखकर हंसते बोलता है, लिंगडोंग तुम्हें क्या लगता है कि तुम तुमने आठ स्तरीय सेट की विरासत पाली तो तुम हमारा सामना कर पाओगे? एक बार हमारे पीछे देखो, मेरे को मिलाकर मेरे दो दोस्त और है, वो भी निर्वाणा के लेवल टू के कल्टिवेटर हैं। अगर हम तीनों एक साथ मिलकर तुम पर अटैक करेंगे ना तो तुम पक्का ही मारे जाओगे। अब मरने के लिए तैयार हो जाओ। वहां पर मोसा खड़ा हो जाता है और फिर अपने दोनों दोस्तों की तरफ देखकर कहता है, यानी फैंगफी और सांग डुआन की तरफ। वह सांग डुआन और फैंगफी से बोलता है, भाइयों मार ढालो लिंगडोंग को, एकदम तोड़ता ढालो, हम इसे छोड़ेंगे नहीं।
वहाँ पर लिंगडोंग मोसा सांगडुअन और फैंगफी की तरफ देखकर कहता है तो ठीक है, हिम्मत है तो मुझ पर अटैक कर कर दिखाओ, तुम लोग की हड्डी हड्डियाँ तोड़ कर ही जमीन में गाड़ दूंगा। वहाँ पर मोसा जैसी ये बात सुनता है उसे और भी ज्यादा गुस्सा आता है, कहता है साले तुझे बहुत ही ज्यादा गर्मी है ना। फिर वो अपने दोस्तों दोनों दोस्तों से कहता है यानी फैंगफी और सांगडुआन से, भाइयों इसे छोड़ना मत है। वहाँ पर मोसा अपनी एनर्जी को सर्कुलेट करने लगता है और अपनी बॉडी से अपनी एनर्जी को रिलीज करता है। बट वो पीछे देखता है उसके दोनों दोस्त आगे हो गए बढ़ ही नहीं रहे हैं, वो एकदम शांति से खड़े हैं। मोसा उनकी तरफ देखता है पर वहां पर फैंगफी और शांगडुआन आगे बढ़ते हैं। तुरंत उन्होंने जो लिंगडोंग से वो मार्शल आर्ट टेक्निक ने पत्थरों से उठाई उसे जमीन पर रख देते हैं और वो लिंगडोंग से कहते हैं भाई लिंगडोंग हमें माफ़ कर दो, हमारा इरादा तुमसे लड़ने वड़ने का नहीं है, हम जानते हैं कि हम तुम्हारे मुकाबले बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर है, हम चाहते हैं कि तुम हमसे मतलब बदला वदला मत लो और हमें चुपचाप यहाँ से जाने दो। वहाँ पर फैंगफी और शांगडुआन जानते थे कि लिंगडोंग काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है और उसने निर्वाणा के लेवल वन पर रहते हुए निर्वाणा के लेवल टू के कल्टीवेटर ब्लड डेविल क्लिफ के एम्पायर के सीकुन को हराया है और सीकुन से वो लोग ज़्यादा पावरफुल नहीं हो सकते। सीकुन के पास उसकी ब्लड डेविल क्लिफ एम्पायर का बैकअप भी था, पर फिर भी लिंगडोंग ने पूरे डेविल क्लिफ एम्पायर को एकदम तोड़ ताड़ के रख दिया है। पता नहीं अगर लिंगडोंग से ये लोग पंगा ले लेंगे और पता ही नहीं लिंगडोंग कौन सा ट्रीजर निकाल लेगा, उसके बाद इनकी बैंड बचा दे, इसीलिए वो लोग पहले लिंगडोंग के सामने झुक गए होते हैं। मोसा जब देखता है कि उसके दोनों साथी सांग डुआन और फैंगफी लिंगडोंग के सामने झुक रहे हैं और लिंगडोंग के सामने अपनी मतलब बदला वदला लेने की एकदम विनती उनती मांग रहे हैं, वहां पर ये बात सुनकर मोसा को काफी ज्यादा गुस्सा आ जाता है और उन दोनों की तरफ देखकर कहता है साले तुम एकदम नल्ले हो नल्ले, आज मैं लिंगडोंग को दिखाऊंगा कि मेरी पावर क्या है। वहां पर मोसा फिर से अपनी पावर को सर्कुलेट करने लगता है। लिंगडोंग बोलता है अच्छा ठीक है मोसा मैं तेरा अभी बनाता हूँ चोखा। उसके बाद लिंगडोंग अपनी मुट्ठी आभा का यूज करते हुए मोसा को दे दाना दन दे दाना उठा उठा कर पटकता है, जमीन वमीन में एकदम गाड़ ओड़ देता है। वहां पर मोसा को अभी भी विश्वास नहीं हो रहा था कि लिंगडोंग इतना ज्यादा खतरनाक है। मोसा ने अभी लिंगडोंग पर एक अटैक किया भी नहीं था और लिंगडोंग ने उसे दस थापड़ जमीन में गाड़ दिया था, उठा उठा कर फेंको भी दिया था। वहां पर मोसा की हालत एकदम खराब हो जाती है। लिंगडोंग मोसा के पास जाता है और मोसा ने लिंगडोंग से जो मार्शल आर्ट टेक्निक नहीं चुराई थी, मतलब पत्थर से जब तीन टेक्निक निकली थी तो दोनों बंदे ने फैंगफी और शांगडुआन ने लिंगडोंग के साइड साइड वाली टेक्निक उठाई थी, लेकिन मोसा ने लिंगडोंग वाली टेक्निक उठाई थी। लिंगडोंग उस टेक्निक को उठा लेता है और फिर उस टेक्निक को वो अपने पास रख लेता है और फिर वह मोसा की तरफ देखकर कहता है बहुत ही बहुत ही धन्यवाद, चलो मैं बता देता हूँ कि आखिर मैं तुमने thank you क्यों बोला। दरअसल जब तीनों पत्थरों में से तीन मार्शल आर्ट वाली विरासत निकली थी ना, तो तुमने अगर उन तीनों विरासत वाली टेक्निक को तीन तीनों ने नहीं उठाई होती तो अगर मैंने किसी भी मार्शल आर्ट टेक्निक को टच किए दिया होता ना तो मैं अभी तुम लोग की तरह कमरे से बाहर चलाता और जो मुझे मार्शल आर्ट टेक्निक मिली होती वो उतनी ज़्यादा खास नहीं होती। अगर तुमने उन तीनों टेक्निक को उठाकर मेरा ही रास्ता एकदम क्लियर कर दिया, यह बात सुनकर मोसा और भी ज्यादा गुस्सा हो जाता है, कहता है तो हमने तुम्हारा रास्ता क्लियर किया, तुम्हारी इनडायरेक्टली मदद कर दी, तो फिर तुमने मुझे क्यों पीटा और तुमने ये मार्शल आर्ट टेक्निक हमसे छीन क्यों ली? क्योंकि ये तुम्हारे लिए इम्पोर्टेंट नहीं है, बट हमारे लिए इम्पोर्टेंट है ना। वहाँ पर जो लिंगडोंग होता है वो शांगडुआन और फैंगफी की तरफ देख कर कहता है मैंने कब कहा कि मैं इन दोनों से इनकी टेक्निक्स छीन रहा हूँ। वहाँ पर जो लिंगडोंग होता है वो फैंगफी और शांगडुआन से कहता है अपनी अपनी टेक्निक उठा लो, दरअसल मुझसे मौका मोसा से पंगा था। लिंगडोंग मोसा की तरफ देखकर कहता है तुम्हें याद है जब मेरे सामने वो मार्शल आर्ट टेक्निक प्रकट हुई थी तब तूने मार्शल आर्ट टेक्निक ले ली थी, इतना तो ठीक है, लेकिन तूने जाते जाते क्या बोला था, जिसकी औकात होती ना वही ताकतवर चीज़ों को पाता है, तो मैं तेरी औकात दिखा रहा था और इसीलिए मैंने तुझे पीटा और तुझसे मार्शल आर्ट टेक्निक छीन ली। लेकिन इन फैंग फी और शांग डुआन ने मेरे साथ पहले से एकदम नरम व्यवहार थे, इन्होंने मुझसे पंगा उंगा भी नहीं लिया और तेरे कहने पर मुझ पर थोड़ा भी अटैक वटैक भी नहीं किया, इसलिए मैं इनसे इस टेक्निक नहीं छीन रहा हूँ। बट तूने तूने तो मेरे साथ पंगा भी लिया, मुझे पता नहीं क्या क्या बोला, इसीलिए मैंने तेरी औकात दिखा दी। वहाँ पर फैंगफी और शांग डुआन जब यह बात सुनते ना कि लिंगडोंग उसे मार्शल आर्ट टेक्निक नहीं छीनेगा और वह मोसा से भी नहीं छीनता, लेकिन मोसा ने उससे कहा था जिसकी औकात होती है ना वही ताकतवर चीजों को पाता है, इसीलिए लिंगडोंग ने मोसा की पिटाई कर दी। भाड़ में जाए मोसा, हमारा क्या, हमारा तो फायदा ही हो गया। सांगडुआन और फैंगफी लिंगडोंग का धन्यवाद बोलते हैं और फिर वह पीछे हट जाते हैं। लिंगडोंग मोसा की दो चार थप्पड़ पर और धरता है और फिर वह मोसा को जमीन में पटक कर वहां से चला जाता है। वहां पर मोसा लिंगडोंग को जाते हुए देख कर कहता है लिंगडोंग तूने गलत आदमी से पंगा ले लिया है, मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं, मैं जान तुम जानता है मैं किस एम्पायर से हूँ, मैं रेड एम्पायर से हूँ। वहां पर लिंगडोंग थोड़ा सा पीछे मुड़ता और मोसा को घूर कर देता है, उतने ही में मोसा की फट जाती है। वहां पर लिंगडोंग मोसा को धमका धमकाते हुए बोलता है ठीक है, अगर तुझे भविष्य में भी मुझसे कभी भी पंगा लेना हो ना तो मुझसे आकर ले लेना, लेकिन एक बात याद रखना, इस बार तो मैं तुझे छोड़ा हूँ लेकिन दूसरी बार ना मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं। उसके बाद वहां से लिंगडोंग चला जाता है। और गाइस अगर आप martial universe के जल्द से जल्द सारे एपिसोड देखना चाहते हैं तो आप हमारा लाइफ टाइम सब्सक्रिप्शन बाय कर सकते हैं। लाइफ टाइम सब्सक्रिप्शन केवल 499 में, जिसमें आपको martial universe का पूरा नॉवेल ही मिलेगा, मतलब पूरा नॉवेल एक्सप्लेन मिलेगा, जिसमें आपको डेली बाय डेली वीडियोस मिलते रहेंगे। अभी तो लगभग 600 एपिसोड तो बनेंगे ही। अगर आपको एपिसोड जल्द से जल्द देखने तो आपको नीचे फ्री टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर जाइए और केवल लिखिए सब्सक्रिप्शन, मैं आपसे खुद कॉन्टेक्ट कर लूँगा। इसमें मतलब फुल लाइफ टाइम सब्सक्रिप्शन केवल पाँच सौ रुपये में ही है। तो चलिए आते हैं कहानी की मेन स्टोरी लाइन पर। वहाँ पर जो लिंगडोंग होता है ना वो टाइगर जियावियान के साथ आगे बढ़ा होता है। और गाइस आप लोग को पता है कि जो टाइगर जियावियान है ना अभी इंसान के रूप में आ चुका है। तो आप लोग सोच रहे होंगे कि लिंगडोंग पैदल पैदल जा रहा है क्या?
तो नहीं, लिंगडोंग निर्वाणा स्टेज का कल्टीवेटर बन चुका है, अब वो आसमान उस्मान में उड़ सकता है। तो आप ये चिंता मत करिए कि लिंगडोंग पैदल ही भाग रहा है, एकदम जमीन पर घोड़े नियत दौड़ रहा है। और जब जब कोई बंदा निर्वाणा स्टेज तक पहुंच जाता ना तो उसके पास उड़ने की एबिलिटी आ जाती है। तो आप लोग समझ जाइए कि लिंगडोंग कैसे चल रहा है। और टाइगर जियावियान भी निर्वाणा के लेवल वन पर है और लिंगडोंग भी निर्वाणा के लेवल वन पर है, तो ये दोनों ही उड़ कर जा रहे हैं। और टाइगर जावान अब एक खट्टा खट्टा मर्द बन चुका है। उसके बाद जो लिंगडोंग होता है ना, वह टाइगर जियावियान के साथ रास्ते में उड़ता हुआ जा रहा है। तभी लिंगडोंग अपने पास से उसने जो मोसा से मार्शल आर्ट टेक्निक वाला स्क्रॉल नहीं छीना था उसे लेता और टाइगर जियावियान को दे देता है, क्योंकि मिस्टर डाउ ने लिंगडोंग से कहा था कि लिंगडोंग ये जो तुमने मोसा से मार्शल आर्ट टेक्निक छीनी है ना, वह टेक्निक काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है और यह टेक्निक कोई नॉर्मल टेक्निक नहीं है, बल्कि एक लो लेवल का सोल मार्शल आर्ट टेक्निक है। इस सोल लो लेवल के सोल मार्शल आर्ट टेक्निक का अगर उपयोग टाइगर जियावियान करेगा ना तो उसकी पावर काफ़ी हद तक बढ़ जाएगी। और गाइस मार्शल आर्ट टेक्निक का लेवल आपको नहीं पता तो मैं आपको बता देता हूँ। आपको याद है सीजन फोर में लिंग लैटियन को मार्शल आर्ट टेक्निक मिली थी, वो अजीब से नहीं घर खंडर उंडर से, जहाँ पर सभी लोग कल्टीवेशन कर रहे, वांग फैमिली पता नहीं क्या क्या हुआ था वहाँ पर लड़ाई झगड़ा, आप लोग को शायद याद होगा। वहाँ पर लिंग लैटियन को भी मार्शल आर्ट टेक्निक मिली थी, वो मैनिफेस्टेशन की पीक की थी, मतलब मैनिफेस्टेशन के एडवांस लेवल की। बट लिंगडोंग ने जो टाइगर जियावान को मार्शल आर्ट टेक्निक दी है ना, वो सोल मार्शल आर्ट के लो लेवल का है। मतलब आप समझिए soul martial art manifestation martial art से एकदम बहुत ही ज़्यादा डेंजर होता है। अभी तक केवल हमने लिंगडोंग के पास ही सोल मार्शल आर्ट टेक्निक देखी है और लिंगडोंग की सोल मार्शल आर्ट टेक्निक पता नहीं किस लेवल की है, बस ये जान लीजिए कि वो पीक पर तो हो गई। और वहाँ पर जो टाइगर जियावान को लिंगडोंग ने मार्शल आर्ट टेक्निक दी है वो सोल मार्शल आर्ट के लो लेवल की है। उसके बाद जो मिस्टर डाउ होते हैं वो लिंगडोंग से कहते हैं, लिंगडोंग तुम्हारे पास आठ स्तरीय मुट्ठी की आभा भी है ना, उसमें से कुछ एनर्जी टाइगर जावियान को भी ट्रांसफर कर दो, क्योंकि जब टाइगर जावियान इस low level soul martial art technique को सीखेगा ना तब उसे आठ स्तरीय मुट्ठी आभा काफ़ी ज़्यादा फायदा कराएगी और उसकी ग्रोथ काफ़ी ज़्यादा तेज से होगी। वहाँ पर टाइगर जावियान भी उस low level soul martial art technique को सीखने लगता है और लगभग दो दिनों में वो भी काफ़ी ज़्यादा डेंजर एक पर्सन बन जाता है, उसकी भी पावर एकदम नेक्स्ट लेवल तक पहुँच गई होती है। उसके बाद हमें वहीं पर इस दुनिया में ना एकदम सेंटर में एक आइलैंड को दिखाया जाता है। उस आइलैंड के चारों तरफ बहुत सारे कल्टीवेटर्स उतर रहे होते हैं। वहीं पर हमें लियो बाई को भी दिखा दिया जाता है। गाइस आप लोग को याद होगा लियो बाई हमने पिछले एपिसोड में देखा था। और इस आइलैंड पर ना बहुत ही ज़्यादा मिस्टीरियस मिस्टीरियस चारों दिशाओं से कल्टीवेटर उतर रहे होते हैं। और गाइस इसी आइलैंड पर ना सबसे ज़्यादा डेंजर डेंजर ट्रेजर्स मौजूद है। यहाँ तक कि इस, इस आइलैंड पर ना चार बहुत ही ज़्यादा पावरफुल सेट की विरासतें भी मौजूद हैं, जिनको पाने के लिए ना बहुत सारे कल्टीवेटर्स इस आइलैंड पर आए हुए हैं। और गाइस इसी आइलैंड पर ना एंशियंट वर्ल्ड पिल भी मौजूद है, जिसे अगर लिंगडोंग पा जाता है ना तो उसका यूज करते हुए मिस्टर डाओ की पावर काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी और वह एक इंसानी रूप को धारण कर सकते हैं और मिस्टर डाओ की कुछ शक्तियाँ भी वापस आ जाएंगी। और गाइस आप लोग सोच रहे होंगे कि सारे कल्टीवेटर्स इसी एंशिएंट वर्ल्ड पिल को पाना चाहते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। इस इस एंशिएंट वर्ल्ड पिल को ना केवल मिस्टर डाओ ही बहुत ही ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा शिद्दत से पाना चाहते हैं। और सारे यहाँ पर जो कल्टीवेटर्स हैं ना, वो चार महान सेट की विरासतें पाने के लिए आए हैं, क्योंकि अगर किसी भी बंदे को उन चारों में से एक भी विरासतें मिल गई ना तो उसकी पावर एक नेक्स्ट लेवल तक पहुंच जाएगी और वो बहुत ही आसानी से निर्वाणा रैंकिंग में फाइट कर सकता है और किसी भी एक हाई लेवल के सेट का मेंबर बन सकता है। बट फिर भी एंशिएंट वर्ल्ड पिल को पाने के लिए बहुत सारे कल्टीवेटर्स आएंगे। आ, ऐसा क्यों है गाइस, चलो मैं आपको यहाँ पर एक्सप्लेन कर देता हूँ। मान लीजिए एक कल्टीवेटर एकदम मरने की हालत में ना, अगर उस बंदे को एंशिएंट वर्ल्ड पिल खिला दी जाए ना तो बंदा एकदम चंगा उंगा हो जाएगा। अगर उसकी कल्टीवेशन या उसका डांटियान भी डिस्ट्रॉय हुआ हो ना, तभी भी उसका पूरा शरीर ही रिस्टोर हो जाएगा, उसका डांटियान भी रिस्टोर हो जाएगा। और गाइस इस कॉन्टिनेंट का नाम था पिल ग्राउंड। और गाइस हमें वहीं पर एक साइड एक दिशा में ना, मतलब उस पिल ग्राउंड के ना एक दिशा में एक कल्टीवेटर उतरता है जिसका नाम होता है लिंगलैटियन। और गाइस हमने लिंगलैटियन को बहुत सारे एपिसोड्स में नहीं देखा है, लेकिन यहाँ पर हमें लिंगलैटियन दिखा दिया जाएगा। शायद लिंगडोंग का फाइट भी उससे हो। वहाँ पर लिंगलैटियन उस कॉन्टिनेंट पर उतरते हुए कहता है, लिंगडोंग एक बार मुझे विरासत मिल जाने दो तो मैं तुम्हें दिखाऊंगा कि लिन फैमिली का सबसे ज़्यादा टैलेंटेड बंदा कौन है, मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं लिंगडोंग। उसके बाद जो लिंगलैटियन होता है वो भी अंदर चला जाता है और यहाँ पर बहुत सारी शक्तिशाली आभाएं निकलती हैं। उसके बाद थोड़ी देर बाद हमें लिंगडोंग को भी दिखाया जाता है जो उड़ते हुए टाइगर जैवान के साथ वहाँ पर आई जाता है और वहीं पर ज़मीन पर उतरता है। और गाइस आज की वीडियो की एक्सप्लेनेशन को यहीं पर एंड कर देते हैं। नेक्स्ट एपिसोड में जल्दी अपने चैनल पर डाल रहा हूँ, तो अगर वीडियो की एक्सप्लेनेशन पसंद आई हो ना तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। पे टेलीग्राम अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो वहाँ पर ज्वाइन कर लीजिए। Thank you, bye bye. Next episode जल्दी चैनल पर अपलोड कर दिया जाएगा।